ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। जहाँ एक तरफ पूरा देश कोरोना वायरस से ख़ौफ़ज़दा है, वहीं दूसरी ओर वज़ीर आज़म यानी प्रधानमंत्री की जानिब से ताली थाली के बाद मोमबत्ती जलाने का ऐलान किया गया। वैसे तो ज़ाती तौर पर मैं इसकी मुखालफत करता हूँ, जिस तरह से विपक्ष और दीगर पार्टियों के ज़िम्मेदारान ने इसकी मजम्मत की है, अगर वाकई हुकूमत की जानिब से कुछ अच्छा इक़दाम होता है तो यकीनी तौर पर सराहना होनी चाहिए, पर हमारे वज़ीर आला इसका मौका नहीं देते। खैर, आज जिस तरह घरों में लाइट्स को बंद करके मोमबत्ती और टॉर्च जलाने का अनोखा नुस्खा प्रधानमंत्री की जानिब से दिया गया, यह वाकई अजीब ही कहा जा सकता है। आखिर इसके पीछे इनका क्या मंशा है और इससे पहले भी ताली और थाली पीटने का तमाशा जो पूरे देश में किया गया, जिससे दुनिया भर में एक मजाक भी बन गया था। जहाँ ऐसा देश लोग भूखमरी की कगार पर है, लाखों लोग लॉकडाउन की वजह से एक एक लुकमे के लिए मोहताज हैं, हजारों लोग सड़कों पर पैदल चल रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग की बात भी प्रधानमंत्री करते हैं, सफाई का ध्यान रखने का ऐलान भी किया जाता है, पर सच्चाई यही है कि ना तो हमारे पास मास्क है और ना ही सैनिटाइजर है, अस्पताल नहीं है, मरीजों के लिए बेड नहीं है। इसके बावजूद भी अगर सब मिलकर इस कोरोना या दीगर जरासीम से लड़ने का अज़्म भी करते हैं तो माशरे में रहने वाले मजहबी वायरसेस समाज में इंसानों को सुकून से रहने नहीं देते। किसी तरह से मामले को हिंदू मुस्लिम करते करते मुस्लिम समाज पर ला खड़ा करने की गोया आदत सी पड़ी हुई है। अपने आप को लोकतंत्र यानी जमहूरियत का चौथा सुतून के मर्तबे पर फाइज मीडिया नफरत का एजेंडा चलाती रहती है। जब से तबलीगी जमात का बहाना मिला है, किसी न किसी तरह एक समाज को निशाने पर लाने की पूरी कोशिश की जा रही है। दरअसल एक गुजारिश है कि बराए मेहरबानी मखसूस समाज को हमेशा कटघरे में खड़ा करने की कोशिश ना करें। ये तस्वीर यहाँ बनाई जा रही है कि तबलीगी लिबास का शख्स कोरोना फैलाने की कोशिश कर रहा है, जो सरासर गलत है। भारत में तो ट्रंप आने से पहले ही कोरोना के मरीज पाए गए थे, पर वजीर आजम को तो 10 लाख लोगों के साथ ट्रंप को नमस्कार इंडिया करना था। तब तो सोशल डिस्टेंसिंग तभी तो किसी को याद नहीं आया। उसूल कायदे सिर्फ एक समाज पर लागू नहीं हो सकते। हाल ही में रामनवमी के वक्त कई मंदिरों में पूजा पाठ का एहतमाम किया गया। जब मस्जिद, मंदिर, चर्च, गुरुद्वारा सभी लॉकडाउन थे तो अयोध्या और दीगर शहरों में रामनवमी के वीडियोस वायरल कैसे हुए? क्या इन पर कार्रवाई होगी? ऐसा सवाल भी अवाम की जानिब से किया जा रहा है। बेलगाम शहर और अतराफ में सब्जी फ्रूट ठेले पर बेचने वालों को गांव में नहीं लिया जा रहा और कुछ फिरका परस्त मुसलमानों से खरीद फरोख्त ना करने का झूठा प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, नफरत का एजेंडा चला रहे हैं। यहाँ तक कि घरों में काम करने वाली मजदूर औरतों को तक कामों से सिर्फ इसलिए निकाला जा रहा है क्योंकि वो मखसूस समाज से है। मतलब किस कदर तबलीगी जमात का हवा खड़ा कर नफरत का जहर खोलने की मुनज़्ज़म साजिश को अंजाम दिया जा रहा है। सवाल यह भी उठता है कि आखिर माशरे में अमन मोहब्बत को कायम रखने की जिम्मेदारी इंतज़ामिया की है। पुलिस अफसर डीसी इन्हें आगे आकर इस तरह की वारदातों को और झूठे प्रोपोगंडा करने वालों को रोकने की ज़रूरत है। हर कोई इसमें अपना सियासी मुफाद हासिल करने की होड़ में लगा हुआ नजर आ रहा है। अपना सियासी करियर डूबता देख आजकल राज ठाकरे बड़ा हिंदुत्ववादी का आलमबरदार बनता दिखाई दे रहा है और इसीलिए कभी मोदी हुकूमत के खिलाफ जहर उगलने वाला अब मुसलमानों को निशाना बनाता दिखाई दे रहा है। तबलीगी जमात वालों को तो गोली से मारने की बात राज ठाकरे ने कही तो महाराष्ट्र के वजीर आला उद्धव ठाकरे ने कहा कि कोरोना वायरस से भी खतरनाक वायरस यह नफरत फैलाने वाले लोग होते हैं, क्योंकि कोरोना, Ebola, Zika, SARS, H I V virus आते और जाते रहते हैं, पर यह नफरत फैलाने वाले वायरस नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होते रहते हैं। इनका इलाज बहुत ज़रूरी भी होता है और इन पर हमेशा नज़र रखनी पड़ती है। समाज को ऐसे नफरत के वायरसेस से हमेशा बचकर रहना होगा, वरना कोरोना से बड़ा नुकसान देश को उठाना पड़ेगा और हम ताली और थाली पीटते रहेंगे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।